दिल्ली कॉंग्रिस मुख्याला में हर्याना परचार परसार कमेटी की बैठक हुई इस बैठक की अधिक्षता पूर्ब सांसर नवीन जिंदल नकी बैठक में परदेश परभारी श्रकेल एहमद परदेश अधिक्ष अशोक तवर सांसर दिपेंदर हुड़ा समेत के वरिष नेता मौजूद रहे करीब दो घंटे तक चले इस बैठक में कॉंग्रिस किस तरीके से परदेश में परचार और परसार करेगी इस पर चर्चा की गई कॉंग्रिस नेता नवीन जिंदल के मताबक बैठक में पूरी तरीसे पर चार का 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 तयार हो गया और इसे जल्द ही लागू किया जाएगा बीजीपी पर हमला करते हुए नवीन जिंदल ने कहा कि बीजीपी में नेतरितों के कमी है और भुपेंदर हुड़ा के मकाबले का कोई भी नेता पार्टी के पास नहीं है बल्लबगड की विधायका और मुखे संसिदे सचीव शारदार अठाओर से विधानसावा चुनाब से किनारा करने की घूशना करते हुए परदेश कॉंग्रेश अधिक्ष रशोक तवर पर गंभीर रारुप लगा है अचानिक बदली राचनितिक परिस्टियों में मुखे संसिदे सचीव शारदार अठाओर ने चुनापना लड़ने की घूशना करते हुए परदेश कॉंग्रेश अधिक्ष रशोक तवर को चुनावती दी है कि वह बल्लबगड विधानसावाक शेतर से कॉंग्रेश उमी कॉंग्रेश उनकी मां सुमाना है और मां को चोड़ने से दुख होता है इसलिए उन्होंने पार्टी में फिर से मजबूते के साथ काम करने का मन बनाया लेकिन जिस परकार उनके बारे में लगातार टिपनी की जारी है उससे वह बेहत आहत है हर्याणा कॉंग्रेश के परवक्तर रण सिंग मान ने कहा है कि पार्टी की टिक्टो के बटवारे को लेकर मुक्ह मंतरी बुपेंद्र सिंग घुड़ा और पार्टी के परदेश अध्यक्ष और शोग तवर में किसी तरीके का तक्वरार नहीं है मान ने कहा कि दोनों निताओं के बीच योग्या और जिताओं उमिद्वारों के चैन को लेकर विचार में जरूर चल रहा है लेकिन कोई नाराजगी नहीं है रण सिंग मान चंडेगड में पत्रकारों से बात कर रहे थे मान ने कहा कि कांगरिस जल्द ही उमिद्वारों के नाम को मेटी को भेज देगी और एक दो दिन में पार्टी उमिद्वारों के नाम का एलान कर देगी साथ ही मान ने किशेतरबाद को लेकर परदेश की कांगरिस सरकार के अलोचुना करने वाली भाजबा पर परटवार करते हैं कहा कि सबसे ज़्याद किशेतरबाद परदार मंतरी नरेंदर मोदी कर रहे हैं और उप्चुनाब के नतीजों का फाइदा हरियाना विदान सावाद चुनाब में कांगरिस को मिलेगा कि देशवासियों को अर्याना परदेश कोंगरेश की ओर से बढ़ाई देशवासियों को कि जो भारतिय जनता पार्टी सपने बेच करके केंदर में शत्ता में आई थी वो बहुत थोड़े समय में यानि चार महिने के अंतराल के बितर ही दर्ती पर ल्याखडा किया और और क्योंकि राजस्तान बहुत नजदीक है और उत्राखंड के जिस तरह से चुनाव के नतीजे आए हैं और जिस तरह से कौंगरेश ने वापसी की है अर्याना में जो आने वाले विदान सबाद चुनाव है निस्चित रूप से उस पैसर पड़ेगा और भारतिय जनता प बंदन की संभावना से इंकार करते हुए अपने सोला उमीदवारों की दूसरी सूची जारी कर दी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष नरेश सारन ने करनाल में इसकी घूशना करते हुए कहा कि बसपा अपने दम पर प्रदेश विदान सबाद चुनावों में उतरे गया सबी 90 सीटों पर चुनाव लड़ेगी उन्होंने किसी प्रकार के महा गटबंदन की संभावना को सिरे से नकारते हुए साफ कर दिया कि बसपा सुपरीमों मायवती ने पार्टी को सबी सीटों पर अकेले चुनाव लड़ने के निर्देश दी हैं उनकी पार्टी किसी अन् लैंडगर्ड और खरकाओदास सही अन्य सीटे शामिल है साथ ही नरेजव सारन ने पूर घोसी 17 सीटों में किसी भी तरह के फ्वेर बदल की संभावना से साफ इंकार किया है बहुजन समाज पार्टी की राष्टे देख मारे ने वहन कुमारी मयावती जी पूरो मुख्या मंतरी उत्रवदेश के अंती मोहर लगने के बाद हरेना प्रदेश में होने वले विधानसवा चुनों को लेकर के आज दूसरी लिस्ट हमने जारी की है और सोड़ा प्रत्या बहुजन समाज पार्टी ने जो 17 विधानसवाक शेतरों में पिछले दिनों सुची जारी की थी वो तमाम सुची बहुजन समाज पार्टी की राष्टे देख समान ने वहन कुमारी मयावती के सेम्तिस्य की थी इसमों कोई फिर बदल में किया गया हर्याना विधानसवा चुनावों में मैदान में न उतरने के फैसले के बाद आम आदमी पार्टी ने पूरी सक्रीटा दिखाने की बात कही है आम आदमी पार्टी इसके लिए हरियाना भर में विशेज अभ्यान चड़ेगी आपके आवास नामक इस अभ्यान के तहट 5000 वोलेंटियर हिस्सा लेंगे और हरियाना की जन्ता में चेतना लाएंगे साथ ही पार्टी ने हरियाना में जल्द ही बड़े खुलासे करने की भी बात कही है चंदीगड में बुद्वार को आम आदमी पार्टी ने अगामी विदानसभा चुनावों के संबंद में एक विशेश बैठक रखी जिसमें आपकी आवाज नामक अभिहान का ब्ल्यू प्रिंट टेयार किया गया है जनता उनसे जो वोट मांगने आए उनसे सवाल पूछे हम चोट देंगे उन दागी उम्मीदवारों पे जिनके खिलाफ या तो प्रष्टाचार का मामला है अपरादी होने का संगीन आरोप है या जिनके चरित्र को लेके सीरियस डाउट है उनके खिलाफ हम विरोध करेंगे हम चोट देंगे और हम चौकीदारी करेंगे पूरी चुनाव की प्रक्रिया की ताकि चुनाव की प्रक्रिया में आचार संगिता का जो उलंगन होता है जो भी बेजा हरकते होती है ऐसी चीजें जो कि चुनाव का मजाक बना देती हैं हमारे हर्याणा में तो बहुत होती हैं उसकी निगरानी रखेंगे चुनाव आयोग पे दबाव बनाएंगे जनता और तमाम जन संखनों की मदद से हम कोशिश करेंगे कि चुनाव की पवित्रता बनी रहे इसी के चलते आम आदमी पार्टी ने हर्याणा परदेश के लोगों के लिए एक हेल्प लाइन नंबर 822-0945-00 और आपवाज at gmail.com इमेल आईडी भी जारी किया है ताकि लोग अचार सहीता के उलंगन की जानकारी आम आदमी पार्टी को दे सके पार्टी ने ये भी साफ किया कि वे ना तो किसी को समर्थन करेगी और ना ही किसी को उमीदवार के तौर पर उतारेगी हल्प लाइन का नंबर है 822-20945-00 ये हल्प लाइन है जी हमारी और एक इमेल भी हमने बनाई है जी आप आवाज डबल ए पी ए डड़ल्यू ए जट एड जीमेल डाट कॉम दो जरिये बनाए हैं जनता से हम अपील कर रहे हैं कि आप सूचना दीजिये और हम जनता को भरोसा दिलाना चाहते हैं कि आप की सूचना देने वाले की पहचान बिलकुल गुप्त रखी जाएगी आपके पास जो सूचना है हमें दीजिये साथ में प्रमान भी भेजिये एविडेंस भी भेजिये बहुत जरूरी है हम एविडेंस की जाच खुद करेंगे लेकिन सूचना देने वाले क्या नाम पहचान पूरी तरह से गुप्त रखी ये सब इसलिए कर रहे हैं कि हर्याना की राजनीती में कुछ बहतर हो सके चुनाव की पवित्रता लोगतंच की पवित्रता बची रह सके यादव के नुसार आम आदमी पार्टी चाहे चुनाव ना लड़ रही हो लेकिन चुनाव के दोरान और उसके बाद भी इसकी जिम्मेवारी को निर्वा करेगी आम आदमी पार्टी नेता योगेंदर यादव ने आरोप लगाया कि सभी राजनेतिक पार्टीों के घोशना पत्र में आगंबीर और बेहिसा वादों की जड़ी लगाई गई है किसी पार्टी के पास हर्याना कैसा हो इसका सपना तक नहीं बरहाल 21 सितंबर को आम आदमी पार्टी आपकी आवाज लेकर अभ्यान शुरू कर रही है चंडिगर से कैमरामेन अमन दीप सिंग के साथ मनोज राठी डेन नाइट निउज और इस समय को बड़ी खेम बड़ी एहम खबर आ रही है सेक्टर 52 से कार में लूट हुई है पुलिस की वर्दी में मौजूद थे ये लुटे रहे कार चालग से 10 लाक रुपे की नहीं नगदी लूटी है तो अब तक की बड़ी और आहम खबर अपने दर्शकों को बता दे चंडिगट के सेक्टर 52 से बड़ी खबर आ रही है कार से यहां से लूट हुई है पुलिस की वर्दी में ये लुटे रहे यहां पर पहुँचे थे और यहां पर 10 लाक रुपे की लूट को अंचाम दिया गया है कार चालक से 10 लाक रुपे लूट ले गया है पूरी खबर पर हमारे साथ जुड़ रहे हैं हमारे समवादाता मनोज राठी जी मनोज बताएं आखिर कार क्या है पूरा मामला जो बिलकुल विवेक इस तरह से यह गटना जो है बिलकुल अभी थोड़ी देर पहले की है जिसमें एक यूवक ने जो है कंट्रोल रूम पे सो नंबर पे फोन करके बताया कि उसके साथ 10 लाक की लूट होई है जो यूवक है वो ड्रीवर बताया जा रहा है और उसका अपना बैग लेकर जो है वो जा रहा होता है जो पुलिस पो बताए है जिसमें चार लोग वहां के बाइकों पर आया और उसको रोका जिसमें engaged की वर्धि में थे और सीवल डरेश में थे हलाकि पुलिश यह से सस्पेक्टिड मान रही है लेकिन यूवक का जो कहना है साथ तोर पर कहना है कि उसके साथ मार पीड कर पुलिश की वर्दी में जो लुटे रहे आयए थे 10 लाग का जो बैक लूट की लेके गए है और यह जो यूवक है ये धनाज का रहने वाला है और इंडस्ट्रिक एरिया में किसी बिजिसमेन की जो है वो गारी चलाता है जी मनोज जिस तरीके से आप मान रहें कि कहीं न कहीं मामला संदीक था क्या यूवक से इस समय गहन पूस्ताज की जा रही है भी कुल यॉवक को जो है पुस्टाज के लिए चथिस भाने लेकर आगे आ गया है वहां का एरिया सेच्चो और डियेशी वहां पर मौके पे हैं और यहां पे उसे यॉवक से पुस्टाज की जा रही है या खिर किस इस तरह के वो लोग थे और पुलिस की वर्दी में जिस तरह से उसने पुलिस की वर्दी का नाम लिया है तो बिलकुल एक स्पेक्टिड यहां पर बात आगी और सदीद जो है काफी हरानी वाली करने वाली बात है क्योंकि चंदीगर जैसे एरिया में इस तरह की लूड की वा हला कि अभी पुलिस जो है उस यूवक को लेकर ठाने आई है और उसे पूछ तराज की जा रही है तो पिल-पिल यहां पे काफी बड़ी जो है एहम ख़वर बाने जा रही है कि दस लाग की लूड जो है पुलिस की वर्दी में की गई है तो पुलिस अपने इस पर हिसाब स गहनता से जो है उससे पूछ ताज कर रही है जी जी मनुश तमाम चानकारी के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद तो यह थे हमारे समवारता मनुश जुराथी जो बता रहे थे कि सेक्टर बावन में दस लाग की लूड का मामला सामने आया है हाला कि यह वर्क से अब के मामले पर गहनता से चानदील की जारी है भले ही आप पार्टी विधानसाबाद चुनाब ना लड़ रही हो लेकिन वे अपने परचार करने में पीछे नहीं है इसी के चलते चंडिगर्ड में आम आदमी पार्टी के निता योगेंद र यादव ने अपने कारकरताओं के साथ बैटर की जिसमें ने भरस्टाचार अपराद में सल्लिप्त उम्मीदवारों के खलाफ रंडिती तियार की यादव के मताबिक जिन भी पार्टी के उम्मीदवारों में भरस्टाचार अपराद पे सल्लिप्त है पार्टी इनके वरोद में अभियान चलाएगी और जन के चलते आज योगिंद्र याजव जी हमारे साथ हैं जिस तरह से आपने अभ्यान शुरू किया है आपकी आवाज क्या चीजे उसमें आपने रखी है और आगे के लिए जो विधान सभा चुनाव निश्वक्ष तौर पर कराया जाए क्या-क्या जो आपका फॉर्मेट होगा देखे हम एक आंदोलन से निकलीवी पार्टी है हम राजनीती में इसलिए आए ताकि आम लोगों की आवाज उठ सके राजनीती की सफाई हो सके हमने चुनाव में उम्मीदबार ना उतारने का फैसला किया है हमारे पास उतने साधन नहीं है दिल्ली चुनाव से पहले हम कि आपकी आवाज अभियान के तहट तीन काम करेगी पहला चेतना यानि जन्ता की जन्चेतना बनाना उन मुद्दों के बारे में जिस पे सब पार्टियां चुप बैठी हुई हैं ताकि जब लोग वोट मांगने आएं तो पबलिक उनसे कुछ सवाल पूछ सके सवाल ब्रष जो तमाम असली मुद्दें जिसके बारे में पूरे हर्यान की पार्टियां चुप हैं वो सवाल उठाएंगे दूसरा काम हम करेंगे चोट यानि की ऐसे दागी उम्मीदवारों का सवाल के बारे में प्रमान उठाएंगे जो अपराद में ब्रष्टा चार में चरितर हींत में शामिल हो ऐसे लोगों का नाम जनता के सामने रखेंगे और उनके हलके में जाके हम उनका विरोध करेंगे ताकि गलत किसम के लोग चुनके ना आए तीसरा काम चौकीदारी चुनाव की प्रक्रिया में आचार संगिता का उलंगन न नहों इमानदारी और निश्पक्ष तरीके से चुनाव हो उसके लिए जनता और संग्ठनों के साथ मिलके चुनाव आयोग पे दबाव डालेंगे ताकि ये नियम लागू हो सके जिस तरह से बात करें भाजपा और कॉंग्रेस की बड़े बड़े दावे किये जा रहे हैं भाजपा का एक मोदी फैक्टर जिस तर का टोटल कॉंग्रेसी करण हो गया है अब तो पहचान अख़बार पढ़के याद करना पड़ता है कि कौन आजकल बीजेपी में और कौन कॉंग्रेस में हर दूसरे दिन से थी बदल जाती है दूसरा बीजेपी ठीक वही फॉर्मूले अपना रही है जो कि कॉंग्रेस कारे में जिस तरह हैं कि बड़े-बड़े वायदे दावे किये गए थे वो दावे थोड़ा हलके साबित हो रहे हैं मैं यह नहीं कहूंगा कि वो हवा उतर गई है खतम हो गई है लेकिन राज्यस तर पे उसका कोई असर नहीं है आपने उत्तर प्रदेश में देखा बिहार कि घंटी है अगर बात करें क्कॉंग्रेस की मुख्य मंत्री हुड़ा के अभी वी कई अंदर वीतर घात की बाते चल रही हैं या भेद वाव की बाते चल रही हैं उसको किस तरह से देखते हैं कांग्रेस तो पूरी तरह से डिस्क्रेडिटिड हो चूकी है लोग निराश नहीं हैं कॉंग्रेस से लोग गुसा हैं। इस चुनाव के शुरु होने से पहले ही लोग मन बना चुके हैं कि कॉंग्रेस का तो नामों निशान नहीं रहेगा। ऐसे में कुछ अच्छा परफॉर्म करने का तो मतलब ही नहीं होता है। आचार सहीता का पालन सुनिश्चित करवाने के लिए चुनाव आयोग भी पूरी स्तरकता बरत रहा है। मगर नेताओं ने फिर्ट से होडिंग बैनर टांकर आचार सहीता का मकाल उडाना शुरू कर दिया है। आलम ये है कि सिर्सा की बेगू रोड पर मिल्क प्लार्ट से लेकर गौव बेगू तक सड़क के बीचो बीच लंबे खंबो पर इन नेताओं के पूस्टर अभी भी लगे हुएं। वहीं जिला निर्वाचन अधिकारी के संग्यान में माम लाने पर उन्होंने नेताओं के खलाफ कारवाई करने का मन बना लिया है और वे परचार समगरी की वीडियोग्राफिक करवा कर उनके खलाब नोटिस जारी कर कारवाई करने की बात कह रहे हैं। अभी मैं अगर बाहर पर एक बार सारे अटा दिये गए थे हैं। अगर फिर से दुबारा लगाए गया हैं मैं अभी फ्लाइंग स्कॉयट को आरो के मातिम से विजवार हूं। और सभी की बीडियोग्राफिक करके उनका एविडियन्स त्यार करके उनको नोटिस तेंगे और उनके उपर जो प्रॉपर कारवाई हैं वो करवाएंगे साथ ही साथ जो भी हटाने का खरचा होगा उनसे वसूल करेंगे। सीली सीडी कार्ण मामले में सुनवाई हुई जिसमें स्ट्रिंग करने वाले धरमेंदर कोहाड का श्रपत पातुर दायर किया गया। चंडिकर लोका युक्तने आरोपी विधाइकों से उनके आवाज के सैंपल ले जाने पर सहमती मांगी। आरोपी विधाइकों को बाईस सितंबर तक सहमती को लेकर जबाब देना होगा। हर्याण समचार में अब तक के लिए बस इतना ही विवेक श्वर्म को दिजिए इजाज़त नमस्कार। खबरों की दुनिया में आईए। हमारे साथ कहीं भी और कभी भी जुड़िये। हम मिलेंगे फेस्बुक पर। हम दिखेंगे यूट्यूब पर। हमें फॉलो कीजिए ट्विटर पर। खबरों के साथ बने रहें राद दिन।